करीब तीस साल बाद Ramanand सागर की रामायण के पुनर्प्रसारण बाद शो के सभी कलाकार एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। सोशल मीडिया पर लगातार रामायण के कलाकारों को लेकर बात हो रही है। इसी बीच सीता का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री Deepika chikhalia ने अपनी आने वाली फिल्म की आधिकारिक घोषणा कर दी है। दीपिका जल्द ही Sarojini Naidu की जीवन पर बन रही फिल्म में नजर आएंगी। फिल्म में दीपिका मुख्य किरदार में है। Sarojini Naidu का पहला लुक दीपिका ने खुद अपने social media account पर साझा किया है। दीपिका ने अपने social media account पर फिल्म का पहला पोस्टर साझा करते हुए लिखा है, Sarojini Naidu पहला लुक पोस्टर। पोस्टर के जरिए इस फिल्म को स्वतंत्रता की नायिका की एक अनकही कहानी बताया गया है। उल्लेखनीय है कि दीपिका अपनी इस फिल्म के बारे में पहले भी बात कर चुकी हैं। उन्होंने कहा था कि मुझे Sarojini Naidu की Biopic ऑफर हुई है। धीरज, जो कि फिल्म के निर्देशक हैं, उन्होंने मुझे लॉकडाउन के चलते स्टोरी नहीं बताई। मैं फिल्म की कहानी ध्यान से पढ़ती हूँ। दीपिका ने Sarojini Naidu के किरदार को एक चुनौती माना है। उनके अनुसार रामायण में सीता का किरदार निभाना इतना मुश्किल नहीं था। दरअसल पहले उन्हें किसी ने देखा नहीं था, इसीलिए उन्होंने जो कुछ किया लोग उससे ही संतुष्ट हो गए। लेकिन Sarojini Naidu के बारे में लोग जानते हैं। इस परिस्थिति में किसी भी तरह की चूक भारी पड़ सकती है। प्रत्येक पक्ष का पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। गौरतलब है कि दीपिका ने उन्नीस सौ तिरासी से लेकर उन्नीस सौ चौरानवे तक कई फिल्मों में काम किया। हालांकि उन्हें घर-घर में पहचान रामायण में निभाए अपने सीता जी के किरदार से मिली, लेकिन उन्होंने अपने बच्चों की परवरिश के लिए फिल्मी दुनिया से थोड़ी दूरी बना ली थी। साल 2018 में उन्होंने लंबे समय बाद फिल्म गालिब से फिल्मों में वापसी की। वहीं पिछले साल दीपिका फिल्म बाला में भी नजर आई थीं। तो इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट भी मैसेज कर सकते हैं। Take care, bye bye.